जै माता दी आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ सौंबार ब्रत की कथा और ये कथा इस परकार है किशी नगर में एक धनी बैपारी रहता था दूर दूर तक उसका बैपार फैला हुआ था नगर के सभी लोग उस बैपारी का समान करते थे इतना सब कुछ संपन होने क के बाद भी वह बैपारी बहुत दुखी था क्योंकि उसकी कोई संतान नहीं थी जिस कारण अपने मित्री के पश्चाद बैपार के उत्तरादिकारी की चिंताउसे हमेशा सताती रहती थी कोट प्राप्ति की इक्षा से बैपारी प्रतेक स्वंबार भगवान शिप की ब्रत पूजा किया करता था और शाम के समय सिप मंदिर में जाकर सिवजी के सामने घी का दिपक जलाया करता था उसकी भक्ति देखकर मा पारवती प्रेसन हो गई और भगवान शिप से उस प्यपारी की मनोकामना पूर्ण करने का निवेधन किया भगवान शिप बोले इस अंसार में सबको उसके कर्म के अनुसार ही फल की प्राप्ति होती है जो प्राणी जैसा कर्म करता है उसे वैसा ही फल मिलता है शिप जी दोरा समझाने के बाप जुद मा पारवती नहीं मानी और उस प्यपारी की मनोकामना पूर्टी हेत वे शिप जी से बार बर अन्रोद करती रही अन्तित है माता के आगरे को देखकर भगवान भोले नाथ को उस प्यपारी को पुत्र की प्राप्ति का वर्दान देना पड़ा वर्दान देने के पस्चाद भोले नात मापारवती से बोले आपके आगरे पर मैंने पुत प्राप्ति का वर्दान तो दे दिया परन्तु इसका पुत्र 16 वर्ष से अधिक समय तक जीवित नहीं रहेगा उसी रात भगवान शीप उस वेपारी के सोकर में आये और उसे पुत्र प्राप्ति का वर्दान दिया उसके पुत्र के 16 वर्ष तक जीवित रहने की बात भी बतलाई भगवान के बर्दान से वेपारी तो खुश हुआ लेकि पुत्र की अलपायों की चिंता ने उस खुशी को नश्ट कर दिया वेपारी पहले की तरह सौंबार के दिन भगवान शीप का बेधिवत वर्द करता रहा कुछ महीनों के बाद उसके घर एक अती सुंदर बालक ने जनम लिया और घर में खुशिया ही खुशिया भर गई बहुत धुमधाम से पुत्र जनम का समारूम मनाया गया परंतो वेपारी को पुत्र जनम की अधी खुशी नहीं थी क्योंकि उसे पुत्र की अलपाईयों के रहस्य का पता था जब पुत्र वारावर्ष का हुआ तो वेपारी ने उसे अपने मामा के साथ पढ़ने के लिए बारानसी भीज दिया लड़का अपने मामा के साथ सिक्षा प्रापती हितु चल दिया रास्ते में जहां भी मामा भांजा विश्राम हितु रुकते वहीं यग करते और ब्रामनों को भोजन करवाते लंबी यात्रा के बाद मामा भांजे एक नगर में पहुँचे उस दिन नगर के राजा की कन्या का विभा था जिस कारण पूरे नगर को सजाया गया था निश्चित समय पर भरात आई लेकिन बर का पिता अपने बेटे के एक आँख से काने होने के कारण बहुँच इंतित था उसे भैद था कि इस बात का पता चलने पर कहीं राजा विभा से इंकार ना कर दे इससे उसकी बदनामी भी होगी जब बर के पिता ने मैपारी के पुत्र को देखा तो उसके मस्तिक में इविचार आया उसने सोचा क्यों ना इस लड़के को दूला बना कर राजकमारी से विभा करा दो विभा के बाद इसको धन देकर विधा कर दूँगा और राजकमारी को अपने नगर ले जाओंगा वर के पिता ने लड़के के मामा से इस समंद में बात की मामा ने धन मिलने के कारण लालच में वर के पिता की बात को स्विकार कर लिया लड़के को दूले का वस्तर पहना कर राजकुमारी से विभा करा दिया राजकुमारी ने बहुत सारा धन दे कर राजकुमारी को विधा किया शादी के बार लड़का जब राजकुमारी के साथ लोट रहा था तो वैस सोच वैस सच नहीं छिपा सका और उसने राजकुमारी के ओडनी पर लिख दिया राजकुमारी तुमारा विभा मेरे साथ हुआ है मैं तो वारानसी पढ़ने जा रहा हूँ और अब तुमें जिस नव्यों के पतनी बनना पढ़ेगा, वह काना है जब राजकमारी ने अपनी ओरनी पर लिखा हुआ पढ़ा तो उसने काने लड़के के साथ जाने से इंकार कर दिया राजा को जब ये सब बातें पता लगी तो उसने राजकमारी को महल में ही रख लिया उदर लड़का अपने मामा के साथ वारानसी पहुच गया और गुरुकुल में पढ़ना शुरू कर दिया जब उसकी आयू शोलावर्स की हुई तो उसने यग किया यग किस माप्ती पर ब्रामनों को भोजन कराया और खूब अनवस्त्र दान किये रात हुआ अपने शैनकक्ष में सो गया शिव के वरदान के अनुसार शैन अवस्त्र में ही उसके प्राण पखीरू उड़ गए सुरदेवर मामा मृत भांजे को देखकर रोने पीटने लगे आसपास के लोग भी एकात होकर दुख प्रकट करने लगे लड़के के मामा के रोने विलाब करने के स्वर समीव से गुजरते हुए भगवान शिव और माता पारवती ने भी सुने माता पारवती ने भगवान से खहा प्राण नात मुझे इसके रोने के स्वर सहन नहीं हो रहे आप इस व्यक्ति को कष्ट दूर करें भगवान शिव ने माता पारवती के साथ अद्रिशी रूप में समी पाकर जाखा देखा तो बोले नाथ माता पारवती से बोले यह तो उसी विपारी का पुत्र है जिसे मैंने 16 वर्ष की आयू का वरदान दिया था इसकी आयूप पूरी हो गई है मा पारवती ने फिर भगवान शिंकर से निवेदन किया कि उस बालों को जीवन देने का आगरे किया माता पारवती के आगरे पर भगवान शिव ने उस लड़के को जीवित होने का वर्दान दिया और कुछी पर्मेव है जीवित हो उठा सिक्षा शमाप्त करके लड़का मामा के साथ अपने नगर की और चल दिया दोनों चलते वे उसी नगर में पहुचे जहां उसका बिवा हुआ था उस नगर में वी यग का आयोजन था समीब से गुजरते हुए नगर की राजा ने यग का आयोजन देखा और उसने तुरन थी लड़की और उसके मामा को पहचान लिया या किस माप्त होने पर राजा मामा और लड़के को महल में ले गया और कुछ दिन उन्हें महल में रखकर बहुत सारा धन दिया वस्त्र आदी देकर राजकमारी के साथ विदा किया इदर भूके प्यासे रहकर बेपारी और उसके पतनी बेटे की प्रतिक्षा कर रहे थे उन्होंने प्रतिक्षा प्रतिक्षा कर रखी थी कि यदि उन्हें अपने बेटे की मित्यों का समाचार मिला तो दोनों अपने प्राण त्याग देंगे परनतु जैसे ही उसके बेटे के जीवित वापस लोटने का समाचार सुना तो बहुत प्रसंद हो गए मैं अपनी पत्नी और मित्रों के साथ नगर के द्वार पर पहुचा अपने बेटे के विवा का समाचार सुनकर पुत्र बथू राजकमारी को देखकर उसकी फुसी का ठिकाना ना रहा उसी रात भगवान श्रीव ने बेवारी के सोफर में आकर कहा मैंने तेरे सौंबार के वरत करने और वरत कथा सुनने से प्रसन होकर तेरे पुत्र को लंबी आयू प्रदान की है पुत्र की लंबी आयू जान का विपारी बहुत प्रसन हुआ शिब भक्त होने तका सौंबार का वरत करने से विपारी की सभी मनुकामनाई पूर्ण हुई इसी प्रकार जो भक्त सौंबार का विदीवत वरत करते हैं और वरत कथा सुनते हैं उसकी सबी अक्षाएं पूरी होती है और इस परकार समबार की वरतकाथा समाप्त हुई